मैंने काम किया मनमा जी का इश्क किया धोका जाया फिर फैन हो गया फोजी का फैन हो गया फौजी का घलू बेलकम टू माई यूटीब चैनल तो आज आए हम पथर कोचिंग में क्लास में तो बहुत दिनों के बाद सब लोग आए तो आज हम पुछते हैं अजीद भाई से कि भाई जो तूर आफ डूटी है उसके बारे में वो क्या कहेंगे तो जीद भाई मतलब से वो जो तूर आफ डूटी है और जीडी है वो दोनों भरतिया सेम है या अलग-अलग है वरक तो बहुत है म nhấtलों से अलग अलग है तूर आफ डुटी है तूर आफ थूर पांच या दास में के लिए और जो दूसरी चाहल रही है वह तो पता है आपको जिशे मंतलों से तूर आफ डुटी-टूर दोनों कोई कनेक्शन है उसात में कनेक्षन जैसे कि अब जीरी एक हो ती थी भर्ती थी थी तो एसी होगी हो ना उंके तो जो फूरा हभा होगा बट भस बेस्वोटी की जो टूर अफ डुटी यह वो उन बंड़ों के लिए उंके लिए हो यह पूरे देश में लागूगी है अचाल फूरे देश में लागूगी है तो मदले भाई जो बन्स जासा सोचे कि वही तीन साल के लिए आर्मी की रहली है और महनत करना चोड़ दिया है, तो उन बंदों के लिए कुछ बोलो कि भी हाँ महनत करनी चाहिएगी या नहीं करनी चाहिएगी? मेंनत करना मत छोड़ो कि अभी आप दो या तीन साल के बाद हाग होगी अभी तो फिलाल कुछ ऐसा मिला नहीं है अच्छा, तो मतलब से बंदों को मेहनत करते रहना चाहिए मेहनत करो अँजॉय करो और ँजॉय करो और ओर इंजॉय तो मतल से जीत भाई आपने ARO में बात की थी तो उन्होंने और क्या बोला आपसे उन्होंने बस यही बोला कि आपको ज्यादा मालूम नहीं इसके बार में अब बस जब नॉटिफिकेशन आयागा तब बना लग जाए तो मतल से बंदों को नॉटिफिकेशन का किसे पता जले अब बात बहुत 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 शुक्रीए आपका की आपने इन इन फ्रमिशन दी सबको दन्यवाद मिल्देर आमार साथ